तीन तल्ला, तीन तल्ला अगरतल्ला याद हो गया। त्रिपुरा में तीन है तो तीन तल्ला पे आप बैठे हुए थे। नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों राज्य राजधानी और उसकी क्या भाषाएं हैं, साथ ही साथ दोस्तों जो है राजकीय पशु क्या है, ये क्वेश्चंस काफ़ी आपके रेलवे में पूछे जा रहे हैं और भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि राज्य की राजधानी क्या है या फिर जो है पशु क्या है, भाषा क्या है। और अगर आपको मुख्यमंत्री राज्यपाल ट्रिक से याद करना है तो मैं कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। साथ ही साथ इस वीडियो के लास्ट तक अगर आप देखेंगे इस वीडियो को तो उसके लास्ट में भी मैं लगा दूंगा लिंक, वहां से आप देख लीजिएगा कि राज्य और उनके जो है राज्यपाल और जो मुख्यमंत्री को कैसे ट्रिक से याद कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम याद करने वाले हैं राज्य राजधानी, भाषा और राजकीय पशु। देखिए हम लोगों को तो डायरेक्ट ऐसे ही याद है कि आंध्र प्रदेश का जो है आपका अमरावती होता है ऐसे डायरेक्ट, लेकिन आपको भी ऐसे डायरेक्ट ही याद रहना चाहिए, लेकिन भाषा और यहाँ पर राजकीय पशु भी देखते चलेंगे, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश है दोस्तों, अ से आंध्र प्रदेश है, अ से अमरावती जो है इसकी राजधानी है। और दोस्तों जो है भाषा जो है तेलुगु है। और यहाँ पर हिरण जो है, काला हिरण जो है दोस्तों क्या है, जो है आंध्र प्रदेश का राजकीय पशु है। कैसे याद करेंगे, अ से अमरावती, ये याद हो गया आंध्र प्रदेश का। दोस्तों अमरावती से पहले जो तेलंगाना आपका अलग हुआ है, मतलब कि आंध्र प्रदेश से तेलंगाना अलग हुआ है, तो त से तेलंगाना, त से तेलुगु, माने दोनों का भाषा जो है एक ही टाइप का रहेगा, तो तेलुगु याद हो गया। काला हिरन दोस्तों जो है राजकीय पशु है, तो जो अंधा व्यक्ति है ये दोस्तों इसको हिरन चुनने के लिए कहा गया, तो इसको तो कुछ समझ में आ नहीं रहा है, काला ही हिरन ये पसंद कर लिया, ठीक है, या फिर इसको दिखाई नहीं दे रहा था, अंधा था तो, तो काला है कि कौन सा है, याद हो गया। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश दोस्तों जो है ये ईटानगर जो है इसकी राजधानी है, अंग्रेजी इसकी भाषा है। गायल दोस्तों जो है राजकीय पशु है। तो अरुणा नाम की एक लड़की है दोस्तों, अरुणा नाम की लड़की है, ये क्या कर रही है जो है आप देखेंगे ईटा का रोड जो होता है ऐसे जो है आपका बिछा हुआ ईटा का रोड होता है, ठीक है, तो इस पे ये चल रही है ईटा के रोड पे। और जो है इतनी मतलब इतनी मतलब गरीब गांव से है कि ईटा के रोड पे चल रही है, लेकिन बोल क्या रही है, अंग्रेजी बोल रही है। ईटा के चल रही है लेकिन अंग्रेजी बोल रही है, अंग्रेजी में गाना भी गा रही है, तो गायल हो जाएगा इसका जो है राजकीय पशु। याद हो गया, दिमाग में चिपक गया बिल्कुल। नेक्स्ट बात करेंगे असम। असम का दिसपुर होता है, हम लोग को तो डायरेक्ट ऐसे ही याद है असम दिसपुर, लेकिन यहाँ पर देखेंगे असम, यहाँ पर देखेंगे दिस, तो दोनों में स जो है यहाँ पर कॉमन है, ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर असम का दिसपुर होता है, इसका असमिया भाषा है, तो अ से असम है, अ से असमिया है, तो याद करना नहीं है। गेंडा दोस्तों जो है इसका राजकीय पशु है, तो आप जानते हैं कि जो है गेंडा के लिए फेमस जो है दिहांग हो गया, और सब जो आपके हैं ये सब जो भी इसके उद्यान है, जो भी असम के, ये सब जो है एक सिंग वाले गेंडा, ये सब के लिए बहुत जो है क्या है प्रसिद्ध हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका गेंडा हो जाएगा असम में, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे बिहार। बिहार का दोस्तों पटना सबको याद ही होगा, हिंदी वाले लोग जानते ही हैं, हिंदी यहाँ पर भाषा है, भोजपुरी भी बोलते हैं, ठीक है। बैल यहाँ पर दोस्तों जो है क्या हो जाएगा, राजकीय पशु हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग काफ़ी मेहनत करते हैं, ऐसे याद कर सकते हैं, कोरिलेट करके मैं बता रहा हूँ, काफ़ी मेहनत करते हैं। तो कई लोग कहते हैं बैल हो क्या, बिल्कुल हम लोग बैल ही हैं, चलिए आपके हिसाब से, ठीक है। लेकिन मैं ये सब याद कराने के लिए है दोस्तों, कोई और इसका मतलब नहीं है, सिर्फ याद करवाने के लिए ये सब चीज़ें मैं बोल रहा हूँ। छत्तीसगढ़ का दोस्तों रायपुर हो जाएगा राजधानी। छत्तीसगढ़ का क्या हो जाएगा, रायपुर हो जाएगा। छत्तीसगढ़ जब हम जीत लेंगे तो बन जाएंगे राय साहब, क्या बन जाएंगे, राय बन जाएंगे, भैया राय हैं हम, हमसे सब अब राय हो लेगा, ठीक है। तो ऐसे याद कर लेंगे, छत्तीसगढ़ जिसके पास रहता है उसी से कोई राय हो लेता है, तो याद हो गया। यहाँ पर दोस्तों छत्तीसगढ़ी भाषा है। और जंगली भैंसा जो है दोस्तों यहाँ पर क्या है, जंगली भैंसा जो है राजकीय पशु है, इसको याद करिए जंगली भैंसा, ठीक है। छत्तीसगढ़ है तो छत्तीस में त जो देखेंगे ना तो ऐसे बना हुआ है, आधा त फिर त है, तो भैंसा में भी डबल ये है, तो ऐसे आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे गोवा। गोवा का दोस्तों पणजी है, गोवा पणजी। और कोंकणी यहाँ पर जो भाषा है, और गौर जो है ये क्या है, राजकीय पशु है, ठीक है। गौर जो है यहाँ पर राजकीय पशु है, तो गौ से गोवा है, पशु भी गौ से गौर है, याद हो जाएगा। और यहाँ पर पणजी, गोवा पणजी, गोवा पणजी, ऐसे याद कर लीजिए। कोंकणी, कोंकणी, पणजी, कोंकणी, ये अड़ा सब में आ रहा है देखिए, तो ये आप याद कर सकते हैं कोरिलेट करके। गुजरात का आपका गांधीनगर जो है आपकी राजधानी हो जाएगी, और भाषा गुजराती याद करने की ज़रूरत भी नहीं है, गुजरात गुजराती, ठीक है। गांधी जी भी गुजरात से थे, ऐसे याद कर सकते हैं गांधीनगर। और शेर जो है क्या हो जाएगा, शेर जो है क्या हो जाएगा आपका, राजकीय पशु हो जाएगा, गिर वाला याद किए होंगे। नेक्स्ट बात करेंगे, यहाँ पर आप जो है मोदी जी को भी कोरिलेट कर लेते हैं। बहुत सारे लोग जो है जो भी मोदी जी के मानने वाले लोग हैं या जो उनको सपोर्ट करते हैं, कहते हैं शेर है, शेर है, तो ऐसे कोरिलेट कर लीजिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे हरियाणा। हरियाणा का दोस्तों चंडीगढ़ हो जाएगा, हरियाणवी, तो ये याद करने की जरूरत है नहीं भाषा। काला हिरन दोस्तों, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हरियाणा का काला, हरियाणा काला, हरियाणा काला हिरण, अड़ा अड़ा है भी, ठीक है। हरियाणा काला, हरियाणा काला हिरण, तो अड़ा अड़ा आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, तो आप जो है कोरिलेट करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश का शिमला हो जाएगा, बहुत सारे लोग जाते हैं हनीमून मनाने, ठीक है, तो आप लोग ऐसे याद करिएगा, हिमाचल कहाँ चलना है, हनीमून मनाने, ठीक है। और वहाँ पर हिंदी बोलेंगे, और हिम तेंदुआ, हिम से हिमाचल, हिम से हिम तेंदुआ, ठीक है, तो बच के रहना है वहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर हिमाचल का हिंदी हो भी जाएगा, शिमला आप सभी लोग जानते ही हैं, और जो है क्या हो जाएगा यहाँ पर हिम तेंदुआ। झारखंड, झारखंड हिमाचल का मतलब हिमाचल कहाँ चलना है, हनीमून मनाने मैंने शिमला, ठीक है। और हिंदी ये आपका हो जाएगा हिम तेंदुआ हिम से, ठीक है। झारखंड का रांची और हिंदी बोलते हैं हाथी है। देखिए रांची हाथी, रांची हाथी को रिलेट करिए, रांची हाथी, रांची हाथी बिल्कुल यहाँ पर है। एक दिमाग में बना लीजिए झाड़खंड, मैंने यहाँ पर हम झाड़ को बनाए थे, क्या बनाते झाड़, मतलब कि यहाँ पर जहाँ पर आपकी झाड़ियाँ उड़ियाँ होती हैं, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हम रात को गए हमको दिख नहीं रहा था, रात को गए हमको दिख नहीं रहा था, तो रात को हाथी जो है यहाँ पर क्या हुआ थी, पगलाई हुई थी। रांची में क्या है, पागल खाना है, तो पगलाई हुई थी, तो हम बच गए भैया, यहाँ पर भाग चले वहाँ से, तो हिंदी हो जाएगा, ठीक है। कर्नाटक, कर्नाटक का दोस्तों क्या है, बेंगलुरु, कर्नाटक बेंगलुरु, तो इसका जो है कन्नड़ है और हाथी इसका भी है। तो दोस्तों देखेंगे, अगर ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखिए, हर शब्द कुछ न कुछ कहता है, हर शब्द कुछ न कुछ कहता है, उसमें एक फिगर होता है, फिगर को कोरिलेट करिए। कर्नाटक, कर्नाटक में दोस्तों आप नाटक कर रहे हैं, नाटक कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, बंग कर रहे हैं, बंग कर रहे हैं, ठीक है। और लूरू कर रहे हैं, देखिए लूरू जिसे लग रहा है डांस हो रहा है, ये ऊ की मात्रा देखिए डांस कर रहा है, ध्यान से देखिए लग रहा है डांस कर रहा है लूरू। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, नाटक कर रहा है, ये नाटक कर रहा है। और इसका क से कर्नाटक है, क से कन्नड़ याद हो गया। लेकिन यहाँ पर हम हाथी कैसे याद करेंगे, तो ध्यान दीजिए, जब भी हाथी सूंड उठाता है कैसे उठाता है, ऐसे उठाता है, ऐसे चीखता है, ओ करके ऐसे चीखता है ना हाथी। तो हाथी यहाँ पर चीख रहा है सूंड उठा के, तो दोस्तों क्या हो जाएगा, हाथी का यहाँ पर याद रखिए कि जो है क्या हो जाएगा, कर्नाटक में आपका सूंड लगा हुआ है ऊपर, कर्नाटक में आपका देखिए र जो है उड़नतुआ र आपका सूंड लगा हुआ है, तो हाथी याद कर लेंगे, ठीक है, याद हो गया। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे केरल का। केरल का तिरुवनंतपुरम होता है। मलयालम दोस्तों जो है भाषा है, हाथी इसका भी है। तो देखिए यहाँ पर केरल में भी आप देखेंगे तो यहाँ पर जब ये पहले ऊ करके ऐसे किया था हाथी, अब यहाँ पर सीधा कर लिया है, ठीक है। और केरल दोस्तों ये आपका हो जाएगा, इसका तिरुवनंतपुरम हो जाएगा, और यहाँ पर मलयालम और हाथी। चलिए याद करवाते हैं और चीज़ें बताते हैं। ये हाथी जब चिल्लाया था ना कर्नाटक में, तो क्यों चिल्लाया था भैया, ये इसलिए चिल्लाया था, करेला कोई खिला दिया था, करेला लगता है तीखा, क्या लगता है, तिरुवनंतपुरम, तीखा लगता है, कड़वा लगता है, तीखा टाइप का, तिरुवनंतपुरम की तरह एकदम लग रहा था, ठीक है, करेला। और इसी वजह से हाथी आपका उठाया था। और उस और क्या किया था, कोई जो है भाषा मलयालम कैसे याद रखेंगे, तो डायरेक्ट नहीं खिलाया था किसी ने करेला, उसी में रोटी वोटी में मल के दे दिया था, मल के मतलब उसमें मिला के दे दिया था, मिला के दे दिया था, ठीक है, तो मिला के दे दिया था इसलिए हाथी चिल्लाया था, तो ऐसे याद हो गया। चलिए कर्नाटक का भी आप जानते हैं हाथी हो जाएगा, और बेंगलुरु इसका हो जाएगा, बेंगलुरु। कर्नाटक में नाटक हो रहा है तो लूरू में देखिए डांस हो रहा है, और क से कन्नड़, क से कर्नाटक, हाथी याद हो गया। केरल में क्यों, क्योंकि करेला खिला दिया था, तीखा लगा था करेला, और यहाँ पर हाथी और मल के दे दिया था, मिला के रोटी वोटी में दे दिया होगा। नेक्स्ट बात करेंगे मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का दोस्तों भोपाल होता है, सबको याद ही होगा, हिंदी यहाँ की भाषा है। बारह सिंगा है, देखिए मध्य प्रदेश जो है ना, जो बारह सिंगा होता है उसमें बारह सींग रहता है, बारह उसका जो है, मान लीजिए इसका सर है, कुछ भी मुझे बनाने नहीं आता है। तो यहाँ पर जो इसके बारह सिंह थे, और ये बारहों सिंह कहाँ से जुड़े हुए थे? मध्य से जुड़े हुए थे। बारहों सिंह जो जुड़े हुए थे ये कहाँ से जुड़े हुए थे? उसके मध्य से, सर के एकदम मध्य से जुड़े हुए थे। तो मध्य प्रदेश और भोपाल, गोपाल उनको पाला हुआ था, ऐसे याद कर सकते हैं। हिंदी होता है बारह सिंगा हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे महाराष्ट्र। महाराष्ट्र का दोस्तों मुंबई याद कराने की ज़रूरत है नहीं यहाँ पर, और मराठी ये भी याद कराने की ज़रूरत नहीं है। गिलहरी यहाँ पर होता है, तो देखिए दोस्तों इसको कैसे याद रख सकते हैं, गिलहरी से कैसे कोरिलेट कर सकते हैं। तो महान राष्ट्र में दोस्तों राम जी हैं, और इस महाराष्ट्र में दोस्तों जो है क्या है कि गिलहरी पे देखते हैं तीन धारियाँ माना जाता है, गिलहरी पे तीन धारियाँ जो है ये जो है क्या राम जी हाथ फिराए थे, तो उसके अनुसार है, ठीक है। इसका पूंछ हो गया ये, तो ये तीन धारियाँ तो आप ऐसे याद रखेंगे, महाराष्ट्र वही है, महान राष्ट्र वही होगा जो गिलहरी की भी जो है मतलब छोटे से छोटे जंतु का भी क्या करे जो है उसका हिस्सा मतलब उसको माने या फिर उसको जो है संरक्षित करे, कुछ भी ऐसे मान लीजिए, ठीक है, ऐसे बना लीजिए, ठीक है। तो गिलहरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर दोस्तों मणिपुर। मणिपुर का इम्फाल होता है, एक ही जैसा है भी नाम, इम्फाल, मणिपुर, मणिपुर दोस्तों इम्फाल। और यहाँ पर दोस्तों मणिपुरी जो है इसकी भाषा है। संघाई आपका यहाँ पर हिरन आता है, ठीक है, संघाई हिरण दिख देगा, तो यहाँ पर संघाई लिखा गया है, याद रखिएगा। संघाई हिरन दोस्तों जो है कहाँ का है? मणिपुर का है, ये एग्जाम में पूछा था। नेक्स्ट बात करेंगे मेघालय। मेघालय का शिलांग होता है, अंग्रेजी जो है इसकी भाषा है। और धूमिल तेंदुआ जो है इसका क्या है? धूमिल तेंदुआ जो है इसका राजकीय पशु है। तो मेघालय, मेघालय में क्या हुआ? मेघालय मतलब बारिश होने लगी, मेघा मतलब ऐसे ही बादल बनता ही है। तो अब क्या हुआ, हम छलांग मार मार के जा रहे थे, यहाँ पानी है वहाँ पानी है, छलांग मार मार के जा रहे थे, तो शिलांग हो गया, ठीक है। अंग्रेजी बोलने लगे यार, डर्टी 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 नहीं बोलते हैं, अरे सी, मतलब कई लोग स्टाइल मारते हैं, ऐसा है नहीं ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, अंग्रेजी हो जाएगा। और धूमिल तेंदुआ, तेंदुआ में भी साला कीचड़ लग गया, तेंदुआ में भी जो है क्या हुआ, कीचड़ लग गया था, तेंदुआ में पूरा कीचड़ लग गया था। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, मेघालय हो जाएगा, धूमिल हो गया था तेंदुआ। नेक्स्ट बात करेंगे मिजोरम। मिजोरम में दोस्तों जो है आइजोल, एक ही जैसा नाम है, मिजोरम आइजोल, मिजोरम आइजोल। इसमें क्या हुआ आपका, मिजोरम आइजोल में क्या हुआ, अंग्रेजी भी बोलते हैं, मिजो भी बोलते हैं, आपका अंग्रेजी भी हिंदी भी। तो मिजोरम है, सब मिला हुआ है, मिला हुआ है तो उसमें अंग्रेजी भी बोलेंगे, हिंदी भी बोलेंगे और मिजो भी बोलेंगे, ठीक है। इसका दोस्तों हिमालयी सेरी होता है, हिमालयी सेरी, हिमालयी सेरी याद रखिएगा, हिमालयी सेरी मिजोरम आइजोल, ठीक है। नागालैंड, नागालैंड का दोस्तों कोहिमा, कोहिमा दोस्तों अंग्रेजी और मिथुन यहाँ पर होता है। तो देखिए दोस्तों अगर आप मिथुन को देखें लड़ते हुए, हीरो मिथुन दा की मैं बात कर रहा हूँ, तो एकदम सांप की तरह फश, फश करके मारते हैं, फश, फश। तो फिश फिश मतलब नाग ऐसे करता है भैया, तो ऐसे याद कर लिए, कोरिलेट हो गया। अब देखिए कोई पूछता है अरे नाग कहाँ है, तो आदमी कह रहा है तो कुआं हुआ, उसमें कहता होही में, होही में, होहिमा, होहिमा मतलब कोहिमा, ठीक है, होहिमा होहिमा, नाग कहाँ है, होहिमा मतलब कोहिमा। और मिथुन दा जो है फिश फिश करके लड़ते हैं, कैसे लड़ते हैं आप देखेंगे फिल्म में एकदम सेम ऐसे ही बोलते हैं फिश फिश। तो आपका मिथुन यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर। और नागालैंड के लोग अंग्रेजी बोलते हैं, ठीक है, मतलब अंग्रेजी यहाँ पर जो है भाषा है। नेक्स्ट बात करेंगे उड़ीसा। उड़ीसा का दोस्तों भुवनेश्वर है, उड़िया यहाँ पर बोला जाता है, और सांभर जो है यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, पशु हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, उड़ीसा का आपका उड़िया तो याद करने की जरूरत नहीं है। भुवनेश्वर, उड़ीसा का भुवनेश्वर होता है, याद रखिएगा। भुवनेश्वरपुरी आप जानते हैं कहाँ पर है, वहीं पर है, तो ईश्वर का जगह है, तो ऐसे याद कर लीजिए, ठीक है। तो आपका उड़िया हो जाएगा और यहाँ पर सांभर राइट आंसर हो जाएगा, भाषा मतलब पशु। नेक्स्ट बात करेंगे पंजाब। पंजाब का चंडीगढ़, आपका हरियाणा पंजाब सबका यहाँ पर चंडीगढ़ ही होता है। पंजाबी भाषा याद करने की जरूरत नहीं, काला हिरण है। तो पंजाब ऐसे कोरिलेट कर लीजिए, पंजाब का जो है क्या है कि ये मतलब काला गोरा में ऐसे लोग, ये लोग बहुत अच्छे होते हैं, काला गोरा में जो है फर्क नहीं मानते, इसलिए जो है यहाँ पर काला हिरण जो है इनका राजकीय पशु है। नेक्स्ट बात करेंगे राजस्थान। राजस्थान का जयपुर आप सभी लोग जानते हैं, आप जय सिंह का नाम आप जानते ही होंगे, राजा जय सिंह। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका हिंदी हो जाएगा और यहाँ पर दोस्तों चिंकारा हो जाएगा। तो राजस्थान है, जयपुर आपका हो जाएगा, हिंदी बोली बोलते ही हैं, और चिंकारा क्योंकि चिल्ला चिल्ला के यहाँ पर जो जो लोग युद्ध करते थे राजा महाराजा क्षत्रिय लोग, तो यहाँ पर चिल्लाते थे, तो यहाँ पर क्या चिंकारा आप ऐसे याद कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे सिक्किम। सिक्किम का गंगटोक है, आपको याद ही होगा गंगटोक, ठीक है। सिक्किम मणिपाल यूनिवर्सिटी भी है, तो ऐसे याद कर लीजिए, गंगटोक वहाँ पर है और यहाँ पर नेपाली बोलते हैं, नेपाल के पास में है, ऐसे याद कर सकते हैं। और लाल पांडा जो है, गंगटोक अंक की मात्रा है, यहाँ पर पांडा में भी है, तो ऐसे याद कर सकते हैं। लाल पांडा जो है इसका राजकीय पशु है। तमिलनाडु दोस्तों चेन्नई याद करना आसान है, तमिल आपका भाषा भी है और यहाँ पर जो है तमिल ल आ रहा है लास्ट में और नीलगिरी में भी ल आ रहा है ल, तो नीलगिरी जो है तहर इसका राइट आंसर हो जाएगा पशु में, ठीक है, नीलगिरी। तो तमिल नील, तमिल नील ऐसे याद हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे तेलंगाना। तेलंगाना दोस्तों जो है हैदराबाद इसकी जो है राजधानी है। तेलुगु, तेलंगाना तेलुगु, तेलंगाना तेलुगु उर्दू भी है इसकी। और यहाँ पर जो है चितकबरा हिरन जो है क्या हो जाएगा, जो है तेलंगाना का जो है राजकीय पशु हो जाएगा। कैसे चितकबरा हो गया ये? चितकबरा इसलिए हो गया कि दोस्तों जो है तेल लगाया हुआ था, अब धूल वूल उसमें लग गया होगा, कहीं कहीं चिपक गया होगा, तो चिपक गया है, तेल वोल लगाया था तो क्या हुआ, चितकबरा हो गया, ठीक है।
और दोस्तों यहाँ पर हैदराबाद इसकी राजधानी हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे त्रिपुरा का दोस्तों, अगरतला हो जाएगा। और यहाँ पर बंगाली, हिंदी और जो है कोक बोरोक, ये याद कर लीजिएगा, कोक बोरोक जो है ये एग्जाम में पूछा जाने वाला है, एकदम याद रखिएगा, यही पूछ लिया जाता है, ठीक है। त्रिपुरा का यह है कोक बोरोक। अब इसको याद करने के लिए, और जो आपका लंगूर यहाँ पर जो है फा फायरे लंगूर जो है ये जो है क्या है, त्रिपुरा की जो है राजकीय पशु है। कैसे याद रखेंगे, ध्यान दीजिए, त्रिपुरा, त्रिपुरा मतलब तीन तल्ला, आप ऐसे याद रखिए, त्रिपुरा, त्रि मतलब क्या होता है तीन, तो तीन तल्ला मतलब अगर तल्ला, ठीक है। तीन तल्ला मतलब अगर में भी अ यहाँ पर बताई है, इसको अ को तीन मान लीजिए, तल्ला, तो हो जाएगा याद, बिल्कुल दिमाग में खोपड़ी में छेद हो जाएगा। अब जब तीन तल्ला है तो जो चीज़ लिखा होगा वो भी तीन तरह की बना होगा। देखिए यहाँ पर कोक बोरोक, ध्यान दीजिए इसमें कोक अलग हो गया आपका, बोरोक अलग हो गया, रोक अलग बन, बन जाएगा, तो तीन ठो इसमें बन जा रहा है। साथ ही साथ बंगाली भी बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं, कोक बोरोक भी, तीनों यहाँ पर बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, आप तीन तला बैठे हुए थे, यहाँ पर आ गया फायर लंगूर, मतलब आपका फायरे है लेकिन फायर मतलब एकदम हमला कर दिया लंगूर आपके सर पे, ठीक है। तो यहाँ पर आप त्रिपुरा से याद कर लीजिए, कोरिलेट कर लीजिए, याद हो जाएगा। त्रिपुरा का तीन तल्ला, तीन तल्ला अगर तल्ला याद हो गया। त्रिपुरा में तीन है तो तीन तल्ला पे आप बैठे हुए थे, जो है आपका हो जाएगा यहाँ पर राजधानी। और कोक बोरोक, तो तीन से भी याद रखिएगा, बंगाली आपका हिंदी और कोक बोरोक भी बोला जाता है। कोक बोरोक में देखिए तीन ठो है, कोक अलग है, बोरोक अलग है और रोक अलग है, ठीक है। ये आपका तीन आप इसमें भी कोरिलेट करके याद कर सकते हैं। और तीन तले बैठे हुए थे और फायर कर दिया लंगूर, लंगूर जो है आपको दौड़ा लिया या फिर कहीं कूद गया आपके ऊपर, ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। ट्रिक मस्त है। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का लखनऊ है, ये तो याद करने की जरूरत नहीं है, हिंदी वाले तो जानते ही हैं, हिंदी भोजपुरी ये सब बोलते हैं, तो हिंदी है आपका यहाँ पर बारह सिंगा, बारह सिंगा यहाँ का है दोस्तों। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों उत्तराखंड। उत्तराखंड का देहरादून हो जाएगा, उत्तराखंड का देहरादून। और आपका जो है उत्तराखंड का देहरादून याद करने का आसान ये तरीका है कि उत्तराखंड मतलब पहाड़ समझ लीजिए, काफ़ी दूर हमको चढ़ना पड़ता है, इसलिए दूर दूर पर यहाँ पर लोग रहते हैं, बहुत दूर दूर पर लोग रहते हैं, क्योंकि यहाँ पर पहाड़ वहाड़ है, इसके लिए बहुत दूर दूर पर लोग रहते हैं, तो आपका देहरादून हो जाए या फिर काफ़ी दूर हमको जाना है। हिंदी आपका हो जाएगा जैसे कि यूपी का है वैसे ही, और जो है क्या है कि यूपी से अलग इसीलिए बना था क्योंकि काफ़ी दूर में हो जा रहा था यूपी, इसलिए देहरादून, ठीक है, याद हो गया। अब आपका जो है अल्पाइन कस्तूरी मृग, देखिए यहाँ पर ये जो है ये भी, ये भी अल्पाइन मतलब यहाँ पर भी आपका दूरी ही बता रहा है, कस्तूरी दूरी, देखिए यहाँ पर दूरी ही बता रहा है, मृग है, तो बारहसिंगा से काफ़ी दूर का इसका रिलेशन हो जा रहा है, इसीलिए जो है इसको अलग कर दे रहे हैं। नेक्स्ट बात करेंगे पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में बंगाल है, बंगाल मतलब बंगाली बोलेंगे, कोलकाता तो याद ही होगा आपको, ममता दीदी याद ही होंगी। और मत्स्य आपका बिल्ली हो जाएगा, मछली बहुत लोग खाते हैं बंगाली लोग, तो मत्स्य यहाँ पर बिल्ली हो जाएगा। याद करना बहुत ही आसान है, अच्छा सा ट्रिक है, ठीक है।
बहुत थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर बचा हुआ केंद्र शासित प्रदेश यहाँ पर देख लीजिए। तो केंद्र शासित प्रदेश जो आपका है अंडमान निकोबार का पोर्ट ब्लेयर राजधानी है, हिंदी आपका है, आप जो है डोंग डोंगोर जो है इसका राजकीय पशु है, आता नहीं है लेकिन देख लीजिए। चंडीगढ़ का चंडीगढ़ हो जाएगा आपका, हिंदी यहाँ पर जो है धूसर नेवला हो जाएगा। दमन और द्वीप का आपका दमन हो जाएगा, गुजराती और हिंदी बोलते हैं, यहाँ पशु नहीं है। दिल्ली का नई दिल्ली हो जाएगा, हिंदी और नील गाय जो यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें यहाँ पर जो है लक्षद्वीप, लक्षद्वीप का दोस्तों जो है आपका हो जाएगा कवारती और मलयालम, और यहाँ पर दोस्तों क्या हो जाएगा आपका जो है तितली मीन हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे पुदुचेरी, पुदुचेरी का पुदुचेरी हो जाएगा आपका, तमिल, तेलुगु और मलयालम तीनों यहाँ पर बोलते हैं, और हिंदी सॉरी भारतीय जो है गिलहरी यहाँ पर जो है आपका पुदुचेरी का हो जाएगा। देखिए पुदुचेरी में कूदता हुआ कुछ दिख रहा है, पुदुचेरी, पुदुचेरी, तो गिलहरी यहाँ पर मार दीजिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे जम्मू कश्मीर का श्रीनगर आपका हो जाएगा जम्मू, और यहाँ पर आपका उर्दू बोलते हैं, और जो है हंगुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इसका पशु का। लद्दाख का लेह हो जाएगा आपका, तिब्बती उर्दू और जो है आपका बल्ती भी बोलते हैं यहाँ पर, बलती, और यहाँ पर जो है काला हिरण और लद्दाखी यहाँ पर जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका जो है पशु हो जाएगा। दादर और आपका नागर हवेली जो है इसका दमन हो जाएगा, गुजराती और हिंदी वहाँ पर बोलते हैं। तो देखिए ये सब जो है आपके क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं रेलवे में, इसलिए मैंने ये वीडियो बना दिया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। राज्य राजधानी याद रखिएगा, साथ ही साथ जिन लोगों को याद नहीं है उनके जो है राज्यपाल, राज्यों के राज्यपाल और जो है मुख्यमंत्री जिनको नहीं याद है वो देख लीजिएगा, लास्ट में मैं वीडियो लगाने वाला हूँ, ठीक है। आशा करते हैं वीडियो पसंद है, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिए। ऐसे ही जो है वीडियोज़ और ट्रिक्स को देखने के लिए, हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Please like and share.